नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि आगे आने वाला जो वर्ष है हमारा, इसमें हम सेवेंटी फिफ्थ ईयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस मनाने जा रहे हैं। अब यहां पर इसको आरंभ करने के लिए, ये सेलिब्रेशन को स्टार्ट करने के लिए प्राइम मिनिस्टर modi जी के द्वारा flag off किया जाएगा Dandi March. जी हां, 1930 में आपने सुना होगा Dandi March के बारे में। यही वाला Dandi March को एक तरह से रिपीट करने की बात कही जा रही है 2021 में, और इसी के तहत हम एक तरह से शुरुआत कर सकेंगे सेवेंटी फिफ्थ ईयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस का। यहां पर आप देख सकते हो PM Modi to launch Amrit Mahotsav, तो ये नाम भी आप ध्यान रखिएगा अपने एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, on March 12 to mark 75 years of India's independence. तो इसको डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली क्या किया जा रहा है। और आपको मैं बता दूं कि ये पहली बार नहीं हो रहा है Dandi March, 2005 में भी ऐसा कुछ किया गया था जिसके तहत कुछ चीजें बताई गई थी, क्या वो चीजें कंप्लीट हो गई हैं, कितना हुआ है। प्लस यहां पर Dandi March के बारे में भी जानेंगे कि एग्जैक्टली ये था क्या, क्यों इसको लाया गया। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है कि यूपीएससी का नोटिफिकेशन आ चुका है और आप अपनी प्रिपरेशन को और ज्यादा अच्छे तरीके से studyiq के यूपीएससी कोर्स के माध्यम से कर सकते हैं, जहां पर कॉम्प्रिहेंसिव वे में आपको जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो एक ही जगह मिल जाएंगी। तो चलिए यहां पर समझते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है, हम इसको पढ़ क्यों रहे हैं। तो यहां पर प्राइम मिनिस्टर के द्वारा flag off किया जाएगा एक commemorative Dandi March on March 12। तो जिस तरह से यहां पर 1930 में ट्वेल्थ ऑफ मार्च को यहां पर Dandi March का शुरुआत किया गया था, कुछ उसी प्रकार से हमें ये कल से देखने को मिलेगा। और ये basically seventy fifth years of independence पर किया जा रहा है। और ये पूरा मैं आपको बता दूं कि 21 दिन का ये पूरा Dandi March होने वाला है और ये शुरुआत किया जाएगा सेम जो Sabarmati Ashram से जब शुरुआत किया गया था 1930 में, वैसे ही यहां पर किया जाएगा। लेकिन यहां पर उसके के पास अभय घाट है। अभय घाट आपको पता होना चाहिए, जो हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं मोरारजी देसाई, उनका ये रेस्टिंग प्लेस है। तो उसी के पास एक ग्राउंड है, वहां पर स्पीच दिया जाएगा प्राइम मिनिस्टर के द्वारा और उसके बाद उसकी शुरुआत कर दी जाएगी। तो यहां पर इसको लॉन्च जो नाम दिया जा रहा है, ये नाम आपको ध्यान रखना है, आजादी का अमृत महोत्सव, जैसा कि मैंने आपको बता दिया। चलिए थोड़ा सा जान लेते हैं Dandi March के बारे में, ताकि आपको हर एक चीज और अच्छे से क्लियर हो जाए। देखिए क्या हुआ था कि जब ब्रिटिशर्स हमारे देश के ऊपर रूल कर रहे थे तो 1882 में आप देख सकते हो, 1882 में यहां पर एक सॉल्ट एक्ट लाया गया था। इस सॉल्ट एक्ट के तहत बेसिकली क्या किया गया, एक मोनोपोली क्रिएट कर दी गई। मतलब कि हमारे देश के अंदर कोई भी सॉल्ट को प्रोड्यूस नहीं कर सकता है एक्सेप्ट ब्रिटिशर्स। मतलब कि ब्रिटिशर्स ने कहा कि हम ही यहां पर जो सॉल्ट का प्रोडक्शन है वो कर सकते हैं। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि जो लोग कोस्टल रीजन्स में हैं, मतलब कि जहां पर समुद्र है, जो लोग सॉल्ट को प्रोड्यूस कर सकते हैं उससे, उनको भी ये अलाउ नहीं किया गया। अब आप खुद सोचो, इसके ऊपर क्या करते थे ब्रिटिशर्स, टैक्स लगाते थे और इसी से पैसा कलेक्ट करते थे। मतलब ऐसा कैसे हो सकता है, आप सॉल्ट के ऊपर टैक्स लगा दे रहे हो इतनी बड़ी मात्रा में, और जो लोग प्रोड्यूस कर सकते हैं खुद से आप उसको भी नहीं करने दे रहे हो। तो इसी को लेकर यहां पर गांधी जी ने क्या किया, नाइनटीन थर्टीज में, 1930 की बात है, जब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की शुरुआत करनी थी तो एक तरह से यहां पर सॉल्ट का मुद्दा उठा लिया, क्योंकि ये जो मुद्दा था वो हर एक कॉमन पर्सन से रिलेटेड था। तो गांधी जी को लगा कि हम अगर इस मुद्दे को उठाकर जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की अगर हम शुरुआत करना चाहते हैं बड़े तौर पर, तो ये मुद्दा हमारे लिए सबसे सही रहेगा। और इसी को देखते हुए आप देख सकते हो ट्वेल्थ ऑफ मार्च को करीब 78 लोगों के द्वारा स्टार्ट किया गया, जो कि पूरा 24 दिन तक चला था और फिफ्थ अप्रैल 1930 तक ये खत्म हो गया। और ये अभी आपको ध्यान होगा Sabarmati Ashram से लेकर ये जो डांडी जगह है, मैं आपको मैप में भी दिखा देता हूं, ये गुजरात का मैप है और ये Sabarmati Ashram आप देख सकते हो, यहां से इसकी शुरुआत होती है और बहुत सारे जगह आते हैं, अलग अलग जगह यहां पर जो लोग थे जो मार्च कर रहे थे वो रुकते भी हैं और फाइनली जाकर 24 डेज के बाद ये जो डांडी जगह है आप देख सकते हो यहां पर इसका समाप्त हो जाता है। और वहां पर एक छोटा सा एक चुटकी भर सॉल्ट लेकर इसका प्रोडक्शन का एक तरह से दिखा दिया गांधी जी ने कि देखो हम आपका जो कानून है उसको नहीं मानते हैं क्योंकि आप गलत कानून बनाए हो और हमने ये सॉल्ट बना दिया। और फिर उसके बाद वो क्या करते हैं, 40 किलोमीटर नीचे एक एक कंपनी है आपका धरासना सॉल्ट वर्क, वहां पर जाते हैं और फाइनली फिफ्थ ऑफ मे को जो है उनको अरेस्ट कर लिया जाता है। तो गांधी जी यहां पर फाइनली इसके बाद अरेस्ट हो जाते हैं, लेकिन आपको पता है इससे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो है उसकी शुरुआत हो जाती है। उसके बाद आपको पता है कि राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस 1 2 3 इस तरह से चलता है, वो मैं उसमें अब नहीं जा रहा हूं। लेकिन अब हम आते हैं कि 2021 का जो Dandi March है उसमें क्या क्या होने वाला है। तो देखिए यहां पर बताया जा रहा है कि जो कल ये शुरुआत किया जाएगा तो यहां पर जो डिसेंडेंट्स हैं उनको ऑनर दिया जाएगा। बेसिकली जो अठहत्तर लोग यहां पर साथ गए थे, Dandi March पर गए थे, पूरा डांडी तक चले थे, उनके जो डिसेंडेंट्स हैं उनको यहां पर ऑनर किया जाएगा। ऑल्दो उनको इनवाइट नहीं किया गया है क्योंकि उनके जो डिसेंडेंट्स हैं उनकी एज काफी ज्यादा हो गई है, 386 किलोमीटर का पूरा ये वॉक होने वाला है, तो उनके लिए पॉसिबल नहीं होगा जाना, इसलिए उनको यहां पर इनवाइट नहीं किया गया है। तो 2021 के Dandi March में करीब 81 वॉकर्स होंगे जो यहां पर पूरा चलेंगे और अगेन यहां पर अहमदाबाद से डांडी तक ये पूरा जाया जाएगा। इसके अलावा यहां पर क्या होगा कि बिग छह बड़े प्लेसेस पर यहां पर बड़े-बड़े इवेंट रखे गए हैं, जैसे कि जो गांधी जी से जुड़े हुए हैं, जैसे कि बर्थ प्लेस हो गया गांधी जी का पोरबंदर में, राजकोट में, वडोदरा में, बरदोली जो सूरत है, मांडवी हो गया, डांडी हो गया, इन सब जगह बड़े-बड़े इवेंट रखे जाएंगे ट्वेल्थ ऑफ मार्च को। और यहां पर मैं बता दूं कि 75 प्लेसेस पर बेसिकली क्या हुआ था कि 1930 में जो 78 पीपल डांडी की तरफ जा रहे थे, मार्च कर रहे थे, तो वो 75 ऐसी जगह है जहां पर वो रुके थे, हॉल्ट किए थे थोड़ा सा आराम के लिए, फिर वो अपनी जर्नी स्टार्ट कर रहे थे। तो ऐसे 75 प्लेसेस पर क्या होगा, अलग-अलग प्रोग्राम्स रखे जाएंगे। तो अगेन यहां पर पेट्रियोटिज्म की जो भावना है, देशभक्ति की जो भावना है, उसको उजागर करने के लिए। इसके अलावा यह भी बताया गया है कि 21 ऐसे स्पॉट्स को यहां पर चुना गया है जहां पर नाइट, नाइट में हॉल्ट किया था जब उन्होंने, तो वहां पर भी कल्चरल प्रोग्राम्स वगैरह रखा गया है। और यहां पर जो अलग-अलग पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो हर दिन यहां पर जुड़ते जाएंगे इस पूरे 21 दिन के प्रोग्राम में। अब यहां पर मैं आपको बता दूं, ये तो 2021 का है जो कल लॉन्च होने वाला है।
Dandi march 2005, जी हाँ, ये बेसिकली अगर आप कैलकुलेट करोगे तो 75 इयर्स हो जाते हैं, 1930 से लेकर 2005 तक ये बेसिकली 75 इयर्स होते हैं। इसी को एक तरह से रिकॉग्नाइज करने के लिए उस समय यूपीए की सरकार थी, यहां पर इसको लॉन्च किया गया था और ये बेसिकली flag off किया था उस समय जो सोनिया गांधी हैं, कांग्रेस प्रेसिडेंट उस समय की, उन्होंने इसको flag off किया। अगेन सेम Sabarmati Ashram से ये स्टार्ट हुआ था और फाइनली जब डांडी ये पहुंचा पूरा मार्च तो मनमोहन सिंह जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने भी इसको ज्वाइन कर लिया था। अब ये जो पूरा मार्च है दोस्तों, ये ऑर्गेनाइजेशन एक तो कांग्रेस पार्टी और जो महात्मा गांधी फाउंडेशन है, ये तुषार गांधी जो ग्रेट ग्रैंडसन है महात्मा गांधी के, उनके द्वारा ये पूरा ऑर्गेनाइज कराया गया था। जो तुषार गांधी है उन्होंने तो पूरा जो रूट है उसको पूरा चला था। इसके अलावा इवन जो राहुल गांधी हैं उन्होंने भी इस पर वॉक किया था। मैं आपको फोटोज भी दिखा देता हूं, ये आप देख सकते हो यहां पर। तो कुछ कुछ जगह यहां पर जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं जैसे अहमद पटेल हो गए, सलमान खुर्शीद, ये लोग भी इसके अंदर ज्वाइन किए थे। लेकिन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एक इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखनी है। देखिए उस समय जब पूरा ऑर्गेनाइज किया जा रहा था तो सिक्स ऑफ अप्रैल को मनमोहन सिंह जी ने यहां पर अनाउंस किया कि जो पूरा 386 किलोमीटर का रूट है, ये जो मैंने आपको पूरा रूट बताया यहां पर साबरमती से लेकर डांडी तक, इसको एक तरह से हेरिटेज के तौर पर देखा जाएगा। इसको आप देख सकते हो यहां पर हेरिटेज रूट माना जाएगा और इसको ट्रैकर फ्रेंडली रूट बना दिया जाएगा। मतलब आराम से आप वॉक करके जा सको वहां तक, किसी को भी जाना है तो ट्रैकर फ्रेंडली रूट बनाने की बात कही गई। और उसी समय करीब 10 करोड़ रुपए एलोकेट कर दिए गए Sabarmati Ashram के लिए, उसको और अच्छा बनाने के लिए। और यहां पर बताया गया कि गांधीयन स्टडीज जो है वो लाइब्रेरी बनाया जाएगा। और जो 81 जो मार्चर्स थे जो साथ में गए थे 1930 में, वहां पर क्या हुआ कि उनके भी जो स्टैचूज हैं वो यहां पर बनाए जाएंगे। तो आप देख सकते हो ये ये बेसिकली आपका डांडी का जगह है जहां पर ये आप पहुंचोगे और वहीं पर आप देख सकते हैं ये जो मार्च किए थे उनके यहां पर इस तरह से स्टैचूज बनाए गए हैं और जो महात्मा गांधी है उनका भी यहां पर आपको बड़ा सा स्टैचू देखने को मिलेगा। और इस पूरे जगह को, डांडी के अंदर इस पूरे जगह को बोला गया नेशनल सॉल्ट सत्याग्रह मेमोरियल। तो ध्यान रखना है आपको 2005 से इसका स्टार्ट हो गया था और अभी तक बताया जा रहा है कि कंप्लीट होने के कगार पर, मतलब ऑलमोस्ट हो चुका है। ठीक है, लेट्स सी कि कब तक ये ओपन हो जाता है, लेकिन ये ऑलमोस्ट हो चुका है ऐसा बताया जा रहा है। लेकिन कल जो है आप ध्यान रखिएगा, कल यहां पर जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो इसको flag off कर रहे हैं और यहां पर हृदय कुंज जो Sabarmati Ashram में मिलेगा, सबसे पहले वो वहां जाएंगे और जो अभय घाट मैंने बताया उसके पास ग्राउंड है, वहां पर एक घंटे का संबोधन होगा और इसको लॉन्च कर दिया जाएगा। तो I hope कि जो 2021 का Dandi March है इससे रिलेटेड जितनी भी जानकारी थी मैंने आपको दे दिया है, क्योंकि हम इंडियन हिस्ट्री की बात कर रहे हैं। यहां पर आपको बताना है कि जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है, ठीक है, जो आईएनसी है उस समय सबसे मेन पॉलिटिकल पार्टी, उनके द्वारा एक रेजोल्यूशन पास किया गया था related to fundamental rights and economic policy. क्या आप मुझे बता सकते हो कौन से सेशन में इसको पास किया गया था? चार ऑप्शन है। इसका जो राइट आंसर है हमेशा की तरह आपको पता है कि ये आपको इंस्टाग्राम पर मिल जाएगा यहां पर एमसीक्यू के फॉर्म में, और अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.